Hello friends, welcome back to my channel. This is Urmila और कैसे आप सब? I hope कि आप सब लोग ठीक होंगे, सेफ़ होंगे। जैसे कि आप सबको पता है, वेडिंग सीज़न अभी स्टार्ट हो चुका है, तो उसी को ध्यान में रखते हुए मैंने meesho की कुछ साड़ियाँ परचेज़ की हैं जो कि वेडिंग वेयर में पहनने के लिए परफेक्ट है। तो उन्हीं साड़ियों का रिव्यू मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, जैसे कि वो साड़ियाँ कैसी हैं, अच्छी है या नहीं, उनकी फैब्रिक क्वालिटी कैसी है, वो सब कुछ आगे चल के मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। I hope कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं फ्रेंड्स तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, जिससे मुझे मोटिवेशन मिलती है और ऐसे ही नए नए वीडियो मैं आपके लिए लेकर आती हूँ। तो फ्रेंड्स प्लीज़ सब्सक्राइब नाउ और जिन्होंने पहले से ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है वो उन सबसे मैं बहुत ज़्यादा thank you बोलना चाहती हूँ। सो ऐसे ही मुझे प्यार और सपोर्ट देते रहिए और मैं भी आपके लिए ऐसे अच्छे अच्छे और नए नए वीडियो लेकर आऊँगी। तो friends, without wasting our time, let get started. So हमारे कलेक्शन की आज की ये फर्स्ट साड़ी है, लीची सिल्क इस साड़ी का फैब्रिक है। बहुत ज़्यादा प्यारी साड़ी है, काफ़ी सॉफ्ट है, पहनने के बाद ज़रा भी फूलने वाली नहीं है। आप ट्राई ऑन में देख सकते हैं इसका लुक पहनने पे कैसा आता है। ये इस साड़ी का पल्लू है, काफ़ी रिच लुक पल्लू है, बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है और काफ़ी ज़्यादा प्यारी साड़ी है। एकदम क्वालिटी बहुत अच्छी है, जो हम मार्केट में परचेस करते हैं सेम उसी तरह की क्वालिटी है। काफ़ी ज़्यादा अच्छी और रीज़नेबल प्राइस वाली ये साड़ी है। इस ये है साड़ी के ऊपर साइड वाली बॉर्डर और नीचे के साइड वाली बॉर्डर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए, ये है नीचे वाली साइड की बॉर्डर जो कि ब्रॉड दी है, जो साड़ी का लुक बढ़ा रही है। ग्रीन कलर की ये बॉर्डर है और ऐसी ब्रॉड बॉर्डर वाली साड़ियाँ बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है पहनने पे। पूरी ही साड़ी में इसी तरह की वुवन की बूटियाँ दी हैं। ये कोई प्रिंट नहीं, वुवन की बूटियाँ हैं, आप देख सकते हैं। रिवर्स साइड से इसकी फिनिशिंग देखिए, काफ़ी नीट एंड क्लीन फिनिशिंग दी है। पहनने के बाद ये साड़ी आपको चुभने वाली ज़रा भी बिल्कुल भी नहीं है। काफ़ी सॉफ्ट फैब्रिक है इस साड़ी का। ऑफकोर्स लीची सिल्क फैब्रिक है तो सॉफ्ट तो होना ही है। देखिए, पूरी ही साड़ी में इसी तरह की बूटियाँ दी हैं, देख सकते हैं आप। और इसका कलर बहुत ज़्यादा अच्छा है, काफ़ी सॉफ्ट है ये साड़ी।
इसमें और भी ज़्यादा कलर ऑप्शंस अवेलेबल हैं। मुझे मरून कलर अच्छा लगा तो मैंने मरून कलर परचेज़ कर लिया। आपको जो कलर पसंद आए वो आप परचेज़ कर सकते हैं। अब देख पा रहे होंगे टॉकिंग पार्ट से लेकर पल्लू तक पूरी ही साड़ी में वुवन की बूटियाँ दी हैं, जो बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही है और काफ़ी बड़ी बड़ी और प्यारी प्यारी बूटियाँ हैं, जो इस साड़ी का लुक बहुत ज़्यादा इन्हेंस कर रही है। देख पा रहे होंगे आप, बहुत ज़्यादा अच्छी साड़ी है। मेरी तरफ से हंड्रेड परसेंट रिकमेंडेड है ये साड़ी। आप ज़रूर से इसे परचेज़ कीजिए। ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है फ्रेंड्स, सो परचेज़ ज़रूर कीजिए। और ये है इस साड़ी का ब्लाउज़। मैं अपनी ब्लाउज़ खुद ही स्टिच करती हूँ, सो आपको कैसा लगता है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। ये मैंने एल्बो स्लीव्स इसकी बनाई हैं जो बहुत ज़्यादा अच्छी लगती हैं। प्रिंसेस कट में मैंने इसे स्टिच कर करवाया सॉरी किया है, तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए मैंने कैसा स्टिच किया है। और ये है इसका बैक नेक, इस तरह का मैंने नेक बनवाया है और इस पर डोरी लगाई है। बहुत अच्छा ब्लाउज़ है इस साड़ी का। अस्सी सेंटीमीटर ब्लाउज़ मुझे रिसीव हुआ था, तो मैंने इसे स्टिच कर लिया। ये काफ़ी साड़ियों के साथ भी जाता है। और ये है हमारे कलेक्शन की नेक्स्ट साड़ी। पहनने पे कैसी लगती है वो आप देख पा रहे होंगे। ऑरेंज कलर में मैंने इसे परचेज़ किए हैं। इसमें भी बहुत सारे कलर ऑप्शंस अवेलेबल है, आपको जो पसंद आए वो आप परचेज़ कर सकते हैं। पैठनी सिल्क की ये साड़ी है, सिल्क इसका फैब्रिक है और टू टोन शेड में ये साड़ी मिलती है। तो अलग अलग कलर चेंज होते हैं इस साड़ी में। ये है इस साड़ी का पल्लू, काफ़ी रिच लुक पल्लू है। पल्लू पे टेसल्स दिए हैं और बहुत ज़्यादा अच्छा वर्क, वुवन का वर्क भी दिए हैं। देख सकते हैं आप कितना अच्छा लग रहा है, काफ़ी रिच लुक देता है पहनने के बाद। और इसमें कुछ पीकॉक वाले डिज़ाइन बनाए हैं। रिवर्स साइड से फिनिशिंग देखिए, काफ़ी नीट एंड क्लीन वर्क है। जो ओरिजिनल पैठनी होती है उसी के तरह सॉफ्ट फैब्रिक है इसका, पहनने पे फूलने वाले नहीं हैं। देख सकते हैं आप कितना प्यारा कलर लग रहा है। और ये ऊपर वाली बॉर्डर है और ये नीचे वाली बॉर्डर, दोनों साइड की बॉर्डर सेम ही है, जो बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही है। और इस पे ये कुछ ग्रीन एंड ब्लू, ये रेड कलर के पिकॉक और प्रिंट बनाए हैं। गोल्डन कलर की ये बॉर्डर है इस साड़ी की। इसके साथ इस साड़ी पे जो इसी तरह की कुछ पिकॉक बनाए हैं। बहुत ज़्यादा नहीं है थोड़े थोड़े है। इस साड़ी का फैब्रिक इतना ज़्यादा अच्छा है और ये पहनने पे भी बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। तो आपको वीडियो में देख ही रहा होगा इसका कलर कितना ज़्यादा प्यारा है। बहुत ज़्यादा अच्छी साड़ी है। आप इसे भी ज़रूर परचेज़ कर सकते हैं। आज की सभी साड़ियाँ बहुत ज़्यादा अच्छी हैं। आप इसे हंड्रेड परसेंट ज़रूर से ज़रूर परचेज़ कीजिए। ये इसका टकिंग पार्ट है जो कि प्लेन दिए हैं। टकिंग पार्ट पे इस पे कुछ डिज़ाइन नहीं दी है। बहुत ज़्यादा अच्छी साड़ी है। ये है इस साड़ी का ब्लाउज़ जो कि रेड कलर में रिसीव हुए हैं। ब्लाउज़ का फैब्रिक भी सेम ही है। रेड कलर का ये ब्लाउज़ है। ये भी अस्सी सेंटीमीटर का ब्लाउज़ है। आप इसे भी स्टिच कर सकते हैं। मैंने अभी तक इसे स्टिच नहीं करवाए हैं। ये इस इसकी बॉर्डर है ब्लाउज़ की, सेम ही है साड़ी की तरह। आप ज़रूर से ज़रूर स्टिच करवाइए, काफ़ी अच्छा फैब्रिक है। और ये है हमारे कलेक्शन की नेक्स्ट साड़ी, जो कि इस कलेक्शन की बहुत ज़्यादा अच्छी साड़ी है। इसे तो मैं हंड्रेड परसेंट रिकमेंड करूँगी, आप ज़रूर से ज़रूर इसे परचेज़ कीजिए। आप देख पा रहे होंगे कितनी ज़्यादा अच्छी साड़ी है। टिश्यू की ये साड़ी है और आपको तो पता है टिश्यू की साड़ी कितनी अच्छी लगती है। ये है इस साड़ी का पल्लू, जो रानी पिंक कलर में इसका पल्लू है। बहुत ज़्यादा अच्छा रिच लुक पल्लू है। आप देख पा रहे हो कि साड़ी की शाइन कितनी ज़्यादा अच्छी लग रही है। देखिए, पूरी ही साड़ी में इसी तरह का वुवन का वर्क दिया है, गोल्डन कलर का, और गोल्डन कलर की ही ये साड़ी। ये पिंक कलर का बॉर्डर है ऊपर वाला, नीचे वाला बॉर्डर दिखाती हूँ मैं आपको। इसका नीचे वाला बॉर्डर बहुत ज़्यादा, और आपको पता है ब्रॉड बॉर्डर वाली साड़ियाँ बहुत ज़्यादा अच्छी है। और टिश्यू सिल्क साड़ियों में ब्रॉड ही बॉर्डर होता है, जो कि हमें कांजीवरम और सिल्क जैसा लुक देता है। और इसमें इस तरह के कुछ गोल्डन कलर के फ्लावर बनाए हैं। पूरी ही साड़ी में इस तरह के फ्लावर है। रिवर्स साइड से इसकी फिनिशिंग देखिए, काफ़ी नीट एंड क्लीन है। आप इसे रिवर्स साइड से भी पहन सकते हैं फ्रेंड्स। बहुत ज़्यादा अच्छी साड़ी है। मैंने इसे हमारे एक रिश्तेदार की शादी में पहना था, तो बहुत सारे लोगों ने मुझे पूछा कि ये साड़ी आपने कहाँ से परचेज़ की है, तो मैंने बताया कि ये meesho की साड़ी है। तो मुझे लगा इसका रिव्यू मैं आज आपके साथ भी शेयर करती हूँ, तो मैंने बताया आपको। बहुत ज़्यादा अच्छी साड़ी है फ्रेंड्स, आप इस साड़ी को ज़रूर से ज़रूर परचेज़ कर सकते हैं। सिर्फ नाइन हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज़ में मुझे ये साड़ी मिली है। टकिंग पार्ट से लेके पल्लू तक पूरी ही साड़ी में इसी तरह का वर्क दिया है और ये साड़ी तो काफ़ी रीज़नेबल है, देख सकते हैं।
कितनी ज़्यादा अच्छी साड़ी है। इस साड़ी को मैंने पिको भी करवाया है। जैसे कि मैंने आप सबको बताया, ये साड़ी मैंने पहनी थी तो मैंने इसे पिको और फॉल बनवा लिया है। अभी कुछ दिनों पहले ही मैंने इसे एक वेडिंग में वेयर किया था। बहुत ज़्यादा अच्छी साड़ी है, टिशू की साड़ी है और टिशू की साड़ियाँ तो मार्केट में कितनी ज़्यादा कॉस्टली होती है वो आपको पता ही है। सो ज़रूर से ज़रूर परचेज़ कीजिए। और ये है इस साड़ी का ब्लाउज़, जो कि रानी पिंक कलर में इसका ब्लाउज़ दी है। पूरे ही ब्लाउज़ में भी ब्रोकेट का वर्क है और पिंक कलर के ब्लाउज़ हमारी साड़ी, बहुत सारी साड़ियों पे जाते हैं, तो आप इसे भी स्टिच कर सकते हैं। ब्लाउज़ का फैब्रिक बनारसी टिश्यू सिल्क है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा ब्लाउज़ है। ब्लाउज़ पे भी सेम तरह के बॉर्डर्स दिए हैं। अस्सी सेंटीमीटर का ये ब्लाउज़ है, काफ़ी शाइनी ब्लाउज़ है। आप इसे भी ज़रूर से ज़रूर स्टिच कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया हो और ये कलेक्शन भी आपको पसंद आया हो। तो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर से ज़रूर बताइए फ्रेंड्स। तो मैं ऐसे ही नए वीडियो आपके लिए लेकर आऊँगी। सो वीडियो देखने के लिए थैंक यू. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।